नमस्कार दोस्तों, आज की इस video mein mai आपको बताने वाला हूँ Law of attraction का सबसे पावरफुल process, जिसके बारे में सबसे पहले abraham hicks ने बात की थी। अब ये बाकी Law of attraction की technique से तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, इसे technique से ज़्यादा आप process कह सकते हैं। ये सिर्फ technique की तरह नहीं बल्कि एक वे ऑफ लाइफ है, और अगर आप इसका यूज़ करते हो अपनी लाइफ में डेली बेसिस पे तो आपकी पूरी लाइफ चेंज हो सकती है। और इस process का नाम है सेगमेंट इंटेंडिंग। सेगमेंट और इंटेंडिंग, अगर आप इसका मतलब देखोगे तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी लाइफ में बहुत सारे सेगमेंट्स हैं। जैसे आप ये video देख रहे हो, ये video देखना एक सेगमेंट है। अब video देखते देखते आपको किसी ने आवाज़ लगाई आपके घर में से, आपने अपना फ़ोन नीचे रखा, ये सेगमेंट ख़त्म हो गया। आप जो मिलने गए, यानी जिससे बात करने गए, जिसने भी आपको आवाज़ लगाई उससे बात करने गए, अब ये एक न्यू सेगमेंट शुरू हो गया। अब मान लीजिए आपको कोई काम दिया गया कि यहाँ से जा कर के ये वाली चीज़ खरीद करके ले आओ। अब ये दूसरा सेगमेंट जैसे ख़त्म हुआ, वहाँ से अगर आप निकलोगे जब आप ख़रीदने जा रहे हो सामान, तो ये हो गया तीसरा सेगमेंट। या जैसे मैं इस video को बना रहा हूँ, ये video मैं जब बना रहा हूँ ये एक सेगमेंट है, मैं अभी एक सेगमेंट में हूँ, ये सेगमेंट video बनाने का सेगमेंट है। यानी अभी मैं वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये एक सेगमेंट है, वॉइस रिकॉर्ड हो जाएगी। उसके बाद का सेगमेंट क्या होगा कि मैं इसे एडिट करूँगा और उसके बाद थंबनेल क्रिएट करूँगा, फिर उसके बाद इस video को अपलोड कर दूंगा। तो ऐसे ही हमारी लाइफ में जो सारी चीज़ें होती है वो सारी सेगमेंट्स में ही होती है। अगर आप उसको छोटा छोटा डिवाइड करके देख लो तो कि आप सुबह उठे, फ़ोन चलाने लगे, फ़ोन चलाने वाला जो हो गया वो एक सेगमेंट हो गया। अब फ़ोन चला करके आप हटे, आप उठ करके अपने दिन के काम में लग गए, ये एक सेगमेंट हो गया। अब आप रेडी होने लगे अपने ऑफिस जाने के लिए, अपने काम करने के लिए। अब आप वहाँ रेडी हो गए, अब आप निकल गए, आप एक न्यू सेगमेंट में हो। अब यहाँ क्लियर हो गया सेगमेंट। अब इसके बाद आते हैं इंटेंडिंग। अब ये जितने भी सेगमेंट्स के बारे में मैंने बात की, इस जगह पर आप देखोगे तो हर एक सेगमेंट चेंज हुआ और सेगमेंट हमेशा चेंज होगा, लेकिन उस बीच आपका कोई भी तरह का इंटेंशन नहीं रहा। आप एक काम को छोड़ के दूसरे पे निकले, दूसरे को छोड़ के तीसरे पे निकले, तीसरे को छोड़ के चौथे पे निकले। तो बस यही है कि सेगमेंट तो हमेशा चेंज होते रहेंगे, लेकिन इस सेगमेंट के बीच में अपना इंटेंशन हमें रखना होता है। अगर हम एक न्यू इंटेंशन के साथ अपने सेगमेंट को स्टार्ट करते हैं तो सेगमेंट इंटेंशन का process वहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि आप कोई काम कर रहे हो और काम करते करते आपके फैमिली मेम्बर में से किसी ने आपको आवाज़ लगाई, आप उनके पास गए, उन्होंने आपको काम दिया कि ये चीज़ मार्केट से जा कर के ले आओ। आप डायरेक्ट मार्केट भी जा सकते हो, आप इस इंटेंशन के साथ भी मार्केट जा सकते हो कि अब मैं जिस काम के लिए जा रहा हूँ वो काम आसानी से हो जाना चाहिए, या मैं इस चीज़ के लिए निकला हूँ, इस काम को ईजिली कंप्लीट करके मैं घर वापस आ जाऊँगा। और कहीं ना कहीं देखोगे तो ये इंटेंशन जो होती है हमारी बाय डिफ़ॉल्ट होती ही है हमारे माइंड में, जस्ट क्या है हम इंटेंड यानी अपनी मर्ज़ी से इसको नहीं करते हैं। और फिर इसका process का फ़ायदा क्या है, यानी सेगमेंट इंटेंडिंग का process अगर आप यूज़ करते हैं तो इसके बेनिफिट क्या है। इसके बेनिफिट एक तो ये है कि आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट तो करोगे ही जो आप चाहते हो, एक आप अवेयर बहुत ज़्यादा रहोगे। तीसरा, अचानक से कोई भी चीज़ जब लाइफ में आ जाती है, यानी कोई प्रॉब्लम अचानक से आई, जैसे आप मार्केट गए, आपको पुलिस ने पकड़ लिया कि आपने हेलमेट नहीं पहनी है, या किसी भी रीज़न से, अगर आप इस तरीके से किसी अनवांटेड मैनिफेस्टेशंस को करते हो अपनी लाइफ में जो आपको पसंद नहीं आती है, या कहीं गए या कोई ऐसा पर्सन दिख गया जिससे आप बात नहीं करना चाहते और उससे आपको बात करनी पड़ी, तो ये अनवांटेड मैनिफेस्टेशंस को आपकी लाइफ में से हटा देता है। अब इसको आपने एक तरीके से देखा होगा, डेक्लरेशन वाले सब्जेक्ट पे इसकी बात सुनी होगी। डेक्लरेशन देखा जाए तो डेक्लरेशन और कुछ नहीं, सेगमेंट इंटेंडिंग ही है, जस्ट इसको अलग नाम दिया गया है ताकि ये छुपाया जा सके कि ये अब्राहम का प्रोसेस नहीं है। और मोस्टली लोग फिर इसे अपना प्रोसेस बता देते हैं, जबकि ये एक्चुअल में सेगमेंट इंटेंडिंग का प्रोसेस है जो अब्राहम ने बहुत पहले ही सिखाया हुआ है। अब जैसे दिन की बात आती है, जब आप सुबह उठते हो तो सुबह उठकर आप इंटेंड करते हो या प्रे करते हो कि आज का दिन मेरा अच्छा जाए, या आज मेरी लाइफ में सारी चीज़ें अच्छी हो, आज मैं जहाँ भी जाऊँ सबकी मदद करूँ, या जहाँ भी जाऊँ मेरे सारे काम आसानी से हो, आज मैं अपने काम पर अच्छे से जा पाऊँ, वहाँ से वापस आऊँ तो अच्छे से आऊँ। ये हम डेली बेसिस पे अगर हम प्रेयर्स करते हैं या आप अगर प्रेयर्स करते हो तो आप ऑलरेडी इस चीज़ को करते ही होंगे अनजाने में। तो बस यही चीज़ सेगमेंट इंटेंडिंग है। अब इसको अगर हम Affirmations में भी कई बार कर देते हैं कि आज का दिन मेरा परफेक्ट जाने वाला है, आज का सारा काम मेरा बहुत आसानी से होगा, आज का दिन मेरा बेस्ट दिन होगा, तो इस तरीके से आप देख सकते हो सेगमेंट इंटेंडिंग को स्टार्ट करना। अब ये तो आप देखोगे दिन के स्टार्टिंग में ही आप इस चीज़ को स्टार्ट कर रहे हो प्रेयर की तरह। आप ऐसे भी इसे कर सकते हो कि अर्ली मॉर्निंग आप जब भी उठे, आप पूरे दिन के लिए आपने इंटेंशन बना लिया कि इस तरीके से ये चीज़ होनी चाहिए। अब मंथली बहुत लोग डिक्लेरेशन करते हैं, यानी सेगमेंट इंटेंडिंग करते हैं कि ये वाला मंथ मेरा ऐसे स्टार्ट हो रहा है, ऐसे जाना चाहिए, या ऐसे जाएगा, या ऐसा जाने वाला है। अब ये हो गया पूरे दिन का सेगमेंट, पूरे साल का सेगमेंट, पूरे महीने का सेगमेंट, पूरे हफ्ते का सेगमेंट, और इसी तरीके से हो जाते हैं दिन में बहुत सारे सेगमेंट्स। और इसको छोटी से छोटी चीज़ों के लिए भी आपको करना चाहिए ताकि आपका माइंड इस चीज़ में ट्रेंड हो जाए। जब आपका माइंड किसी चीज़ में ट्रेंड हो जाता है तो आपको उस प्रोसेस को करना नहीं पड़ता, वो आपके लिए नेचुरल हो जाता है। सिर्फ इसको मैनिफेस्टेशन के लिए मत कीजिए, बाकी हर चीज़ों के लिए कीजिए, यानी मैनिफेस्टेशन के लिए भी कीजिए लेकिन उसके साथ साथ बाकी हर चीज़ों के लिए कीजिए। और स्टार्ट स्मॉल वाली स्ट्रैटेजी को अपनाइए। मान लीजिए आपको किसी पर्सन को कॉल करना है और उससे आप बात नहीं करना चाहते या उतना पसंद नहीं है वो पर्सन आपको, आपको पता है कि सामने से अगर आप उसको कॉल करोगे या उसने आपको सामने से कॉल किया है तो कुछ ऐसी ही बात होने वाली है जहाँ पर आपको गुस्सा आएगा, या फिर मान लीजिए आप स्पेसिफिक पर्सन से डील कर रहे हो। अब कोई बात को लेकर के आपका माइंड बहुत ज़्यादा अपसेट है, बहुत ज़्यादा परेशान है, अब आपका मन कर रहा है कि सीधा आप मैसेज बॉक्स ओपन करो और जितना हो सके उतनी भड़ास लिख करके उस पर्सन को भेज दो। अब ये अनजाने में आपका माइंड इंटेंड कर रहा होता है और जब आप अनजाने में कर रहे होते हैं ना तो एक्शंस बहुत फास्ट होते हैं। इसलिए कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ बोल देते हो सामने वाले पर्सन को, बाद में रियलाइज़ करते हो कि आपने बहुत गलत बोला। तो इसीलिए जब भी आप अपना फ़ोन यूज़ करने जाओ, यानी जब आप अपने पार्टनर को मैसेज करने जाओ, तो एक बार अपने मन में इंटेंशन बना लो कि हाँ मुझे इस तरीके से यहाँ पे मैसेज करना है और सामने से एक बेटर रिप्लाई एक्सपेक्ट करना है। तो जब आप फिर इस तरीके से मैसेज करोगे तो सामने से आपको बेटर रिप्लाईज आएंगे। अब यहाँ पर ये नहीं है कि आप लिखते ही, यानी जब आप बोलोगे इस चीज़ को कि आप पहली बार यूज़ कर रहे हो और पहली बार यूज़ करते में ही आपको वो चीज़ सामने से वैसी दिख जाए। हो सकता है वैसी हो जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं कह सकते कि एक बार में ही हो जाए। लेकिन इस प्रोसेस का आप इस्तेमाल जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा ही आपको रिजल्ट्स देगा, क्योंकि एक अमेजिंग सा प्रोसेस है अगर आप इसको लाइफ के बाकी सारे एस्पेक्ट्स में इस तरीके से यूज़ कर रहे हो तो। हर छोटे से छोटे सेगमेंट से हर छोटे से छोटे सेगमेंट को अपनी इंटेंशन के साथ आगे बढ़ाओ। जैसे रात को सोने जा रहे हो तो अगले दिन मैं सुबह जल्दी उठूंगा या इतने बजे उठूंगा और ईजिली उठूंगा। जब उठ गए, आज का दिन मेरा बहुत अच्छा जाएगा, इस दिन को मैं बहुत अच्छा बनाऊंगा, आज के दिन मैं अपनी हैप्पीनेस को पूरा प्रायोरिटी दूंगा, अपनी अलाइनमेंट पे फोकस करूंगा, मेडिटेशन करूंगा। या अब मैं जा रहा हूँ काम पे, अब मैं काम पे निकलूँगा, मुझे गाड़ी आराम से मिल जाएगी, या अपनी गाड़ी से मैं जा रहा हूँ, रोड एकदम साफ़ रहेगी, मैं आराम से अपनी ऑफिस पे पहुँचूँगा, आज का दिन अच्छा रहेगा। अपने काम को ऑफिस में अवेयरनेस के साथ करूँगा, अपने कलीग्स के साथ थोड़ा अच्छे से पेश आऊँगा, अपने अराउंड लोगों को थोड़ा अच्छे से ट्रीट करूँगा। या ऐसे भी इंटेंशन रख सकते हैं कि मैं ऑफिस जाऊँगा, काम अच्छे से करूँगा, बॉस मुझसे अच्छे से पेश आएंगे, मेरे कलीग्स मुझसे अच्छे से पेश आएंगे। या शाम को घर वापस जल्दी आऊँगा, आकर फिर फिर मैं यहाँ पे घूमने जाऊँगा, फिर यहाँ करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, ऐसे। अब इस तरीके से जब आप अपने दिन के छोटे-छोटे सेगमेंट्स और बहुत सारे सेगमेंट्स बनाना शुरू करोगे तो आप अपनी लाइफ में बहुत जल्दी और बहुत अच्छा ग्रोथ देखोगे अपने लाइफ के हर एक एस्पेक्ट में। और अगर आपका इंटेंशन ये रहता है कि हाँ मुझे सेगमेंट इंटेंडिंग का प्रोसेस यूज़ करना है और डेली बेसिस पर करना है, हमेशा के लिए करना है, हमेशा के लिए यह मतलब नहीं होता आप हमेशा जानबूझकर ऐसे ही करते रहो। आप स्टार्टिंग में इस चीज़ को करते हो, फिर ये धीरे धीरे एक चीज़ आपके लिए नेचुरल हो जाती है। जैसे गाड़ी चलाना होता है, आप स्टार्टिंग में आप सारी चीज़ों का ध्यान देते हो, क्लच कहाँ है, गियर कहाँ है, ब्रेक कहाँ है, एक्सलेट कहाँ है, और इतना ध्यान देने के बाद भी स्टार्टिंग में गाड़ी बंद होती है। लेकिन जब आप एक बार सीख जाते हो तो गाड़ी आप स्मूथली एकदम चला पाते हो। ठीक उसी तरीके से आप सेगमेंट इंटेंडिंग का प्रोसेस या कोई भी प्रोसेस या दुनिया की कोई भी चीज़ आप जीरो से भी स्टार्ट करो, अगर आप उसमें इस तरीके से कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हो तो एक टाइम बाद वो चीज़ आपके लिए नेचुरल हो जाती है। और एक बार जब आपके लिए नेचुरल हो गई फिर आपको एफर्ट नहीं लगता, यानी एफर्ट तो वैसे भी नहीं लगता, स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत जो एफर्ट लगता है वही लगता है, और उसके बाद वो चीज़ बहुत ईजी हो जाती है आपके लिए। तो इस तरीके से आपको सेगमेंट इंटेंडिंग का प्रोसेस यूज़ करना है। आप अगर इसको प्रोसेस को समझ गए हो और जिस तरीके से मैंने एग्जाम्पल बताया था कि आज मैं सुबह उठूँगा, इस तरीके से काम करूँगा, ऐसा होगा ऐसा होगा, तो वैसे आपके हिसाब से आपकी जो करंट डिज़ायर है उस पर आप किस तरीके से सेगमेंट इंटेंड करोगे वो आप कमेंट बॉक्स पे बता सकते हो, इसी तरह से एग्जांपल देते हुए कि ये मेरी डिज़ायर है, ऐसे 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 होना चाहिए। और इसको करने का कोई राइट या रॉन्ग वे नहीं है, आप जस्ट इसको ऐसे समझ सकते हो कि जब आप इसे करोगे, आप करते करते इसको जब बेटर फील कर रहे हो, यानी पहले से अगर आप अच्छा फील कर रहे हो तो आप इस प्रोसेस में आगे की ओर बढ़ रहे हो। और अगर आपको ये चीज़ नहीं सूट कर रही है, ये प्रोसेस करने का बिल्कुल मन नहीं है, तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि अगर आपका बिल्कुल मन नहीं है तो ये प्रोसेस आपको कोई वैल्यू नहीं देगा। और अगर आपको पर्सनल सबलिमिनल बनवाना हो या फिर मुझसे पर्सनल सेशन अपॉइंटमेंट लेना हो तो उसके लिए मेरे मैनेजर अमृत को कांटेक्ट कीजिएगा, उनके व्हाट्सएप नंबर पर, उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।